सुनने वाले सभी भाईयों और भेहनों को मेरी दर्व से जैरम जी दोस्तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए जीरा चावल की रस्पी दोस्तो आज आज आपको बताएंगे कि कैसे कि सिंपल से चोल को भी आप हमारे मेथड से बासमती चावल की इतना पौदर्शी बना सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को के प्यान तक देखे ताकि आपको सब्सक्राइब कि हमने क्या मैथर चूज किया और किस मैथर से यह बना रहे हैं इसके लिए हमने क्या-क्या समगरी ली है आपको बता दें सबसे पहले हमने यह कि यह दो गलाज लिए हैं जिराइस हमने सिंपल राइस लिए हैं देख लिए हैं को बहुत बढ़ी आज नहीं यह सिंपल राइस है दो गलाज राइस दो मीडियम साइज आलू हमने काड़कर पानी में रख लिए है क्योंकि काड़कर रखने से आलू काले पढ़ जाते हैं इसलिए हमने पानी में डाल लिए एक टोरी मट्र एक टोरी गाजर नमक जैसे दो गलाज हमने राइस लिए हैं और इसमें दो चमची दो टीस्पून नमक ड़ेगी विएक हमने जे सबजी ड़ी है मैटर और गाजरिस के असाब से वन फॉर्थ टीस्पून चमच बचाई है चय मतलब कि सबाद दो चमच हमने नमक ले ले लिए एक चमच जीरा बोड़ जीरा लेना है मिर्ट हमने आप चमच लेनी है बाकिया आपनी टेस का रस होते हैं एक चमच अजवाइन दो मीडियम साइज प्याज पाइज से शेफ बते कडी पता पाइज से शेफ इस और दिए हमने कलर लिया है ग्रीन इकलर खाने में डालने वाले ग्रीन इससे चावल का लंग बढ़िया वाज जाएगा तो दोस्तों हमें क्या करना है सबसे पहले हमें इन चावलों को अच्छी तरह दोना है दोस्तों जैसे कि हमने चावल अच्छी तरह दोलिये हैं हमने इसमें जैसे कि दो गलास चावल थे और जे शबची थी उसे साफ से हमने सबाब दो गलास पाइज डाला है इनके साफ से आजा गलास ऑपन डाल दिया है अच्छी तरह दोलिया है तो चलिए बनाते हैं चावलों उसके लिए हमने क्या करना है सबसे पहले हमने जैसे हमने दो गलास चावली है अब जैसे साफ से ही हमने आज यह फाइंड सरसों जो भी आप इसमें करते हो ही जहना है इसमें हमने यह सबसों का ओल लिए एक कर्ची कि दो कर्ची है कि सब्सक्राइब दो कर्ची है कि सब्सक्राइब दो कर्ची दे लिया है अब तेल को तोड़ा सा गर्म होने दें गया दबाल दें कि दोड़ते हैं लिφाल कि दो देंग दोड़ाथ तो कि दो पित दो में दो डो रेंगे लिए इसमें आप जाईक को पिता हो ही जा अब से हमारा तेल गर्म हो रहा है कि इसमें हम डालते हैं एक चम्मिच जीरा कि आदा चम्मिच अजवाएं अब इसमें डालते हैं यह मारा गर्म हो रहा हुई अब इसमें डालते हैं दो मीडियों साइज प्यार अब जो हमने कड़ी पता लिया है वह इसमें डाल देना है अच्छी तरह इससे में बुन जाएगा इसको हम अच्छी तरह पाई कर लेते हैं हुआ है डूसों में कड़ी पता हम इसलिए डाला है तो कड़ी पता है एक तो इससे हमाई राइस का फेस बढ़ जाएगा और ये कड़ी पत्ता हरवल भी है इसका आपके चीज़ के बहुत बैनिफिर करता है आपने देखा होगा कि मदराज साइट में कड़ी पत्ता हर सब्जी में डालते हैं कि मदरास में इन वाले लेडिस सब्जी के बाल बहुत मजबूत होते हैं उसका यही राय है वो हर सीज में कड़ी पत्तत्यूद करते हैं दोस्तों यूदे यह चलीज परता है इसलिए उने इसमें डाला है कि यह स्का पेस्ट बढ़ जाएगा रेक रेकले हमारे परिवार के लिए परवार के बालों के लिए आईसाइट पर भर्या है तो आप भी मेरी सालब मन के इसका उसके करना शूरू ब्यू लिए आपके प्रवार के भी बाल बढ़िया रहें और आई-सेट खी रही तो चलिए देशे देशे दूस्तों हमारे एपिया इलाल हो रहे हैं और इसमें डालते हैं नमग को जैसे कि मैंने पहले पिताया था आपको चोल के चावल के रिसापत ही नमग डालने हैं हमने 2 गलाज चाब लिए हैं तो 2 चमच नमक डालनी है फुर्ष भरके नहीं ज़िए एक कर दो जैसे हमने 2 तोरी सब्जी है तो साथ से वन पॉस नमक चमच नमक डालना है नमक का जाव अब टेस्ट साथ से डाल देते हैं जादिके नमक डल गया है लाज बुरान होने वाला है करी परता भी बुढ़ रहा है इसकी खुछीबू बहुत ही बड़ी हा रही है अब दे सकते हैं कि हमारे जो प्याज है वो जो करम सल है वो बुल चुका है अब दे स्कोटर डालना है वो भी आप अपनी तेस के साथ से डाल सकते हो जैसे हमने तो केवल आदा चमची डालना है क्योंकि बच्चे हैं सब्सक्राइब बच्चों ने खाना होता है इसलिए हम जाद दिखानी रगते हैं अगर आप तिखच समक्रापते हो तो और भी डाल सकते हो इसको भी बूल लेते हैं और लुएक गजानी हमे बच्चे हुआ थे डालले हैं है हैं है को ज़िए करती बच्चे ही डालाओ ते लिए पनी डाला होता है वो भी डाल लेती है अब हम जे अपने कोरियंटर ले जाननी की धनिया की पत्ती इसमें डालेगी अब सबसे लास्ट में हम डालेंगे खाना खाने वाला खाने में पढ़ने वाला रंगीन कर ला इसकी कोरिटी एक मिंच यहार नहीं डालना है यह देखिए एक चुटकी है और अब इसको अच्छी तरह से मिस्स कर लेना है मिक्स हो गया है अब इसको हमने डक्कन लगा रहे हैं अब हमने इसकी एक विसल भी जानी है उसके बाद हम देखें क्या होता है तो दोस्तों हमने इस राइस की एक सीट भी आ दी और इसके बाद हमने तब तक वेट किया जब तक इसका पूरे प्रेशर नहीं निकल जा रहा है अब इसको प्रेशर चैसे देखते हैं निकल गया है अब हम चेक करते हैं अब इसको अलाते हैं देखें अब देखो देखें दोस्तों कितने बड़ी जबल बने हैं राइस बने हैं यह हमारे जो राइस हैं यह बासमरी राइस से भी जारा बड़ी टेस्टी बने हैं तो दोस्तों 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 जिसमगा राइस अब विकल तियार है देखो यह से देखने में कितने देशिश वगारे हैं उनका टेस्ट भी बहुत बढ़िया है कैसे आप सिंपल से राइस को भी बासमती राइस से बढ़िया टेस्टी बना सबते हों उसके लिए क्या ट्रिक है दोस्तों जैसे कि आपने सारी वीडियो देखी इसमें सरफ एक ही ट्रिक है कि आपने मतलब यतने भी मेटेटल दालना है वो डाल ले उसके बाद यह ख्या मोचं काल यहा पाद यहाइन सारी राइस कैसे बासमती राइस में क्से राइस पर राइस हो राइस होते हैं वैसे राइस तो दोस्तों ये रस्पी आप कैसे लगी कि पर मुझे बिता है अगर आपको ये रस्पी पसंद आई तो कमेंट करना शेर करना लाइक करना धन्यवाद